नमस्कार दोस्तों मैं मोन सुथार स्मार्ट काउंटिंग आरसनार के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आरा से टी एक्जाम के बारे में जो की 6 दिसंबर 2020 को होने जा रहे हैं और इस एक्जाम में अप्रेल 2019 से लेके दिसंबर 2019 तक के बेच को सामिल किया गया है और जो एक्जाम 6 दिसंबर 2020 को होने जा रहे हैं उससे देखते वे हमारी एक्सपर्ट टीम के दुबारा सत्तर मोस्ट इंपोर्टेंट क्विश्चन की लिस्ट तियार करी है विद आंसवर के साथ तो दोस्तों अगर आपका भी एक्जाम 6 दिसंबर 2020 को है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप इस वीडियो को कम्प्लीट एंड तक देखना सत्तर क्विश्चन के साथ और वीडियो देखने के बाद आप हमें कमेंट करके जरूर बताना भी इन सत्तर क्वि वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके और नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लें तो दोस्तों दिसंबर तो दोस्तों आरेसे अटी एक्जाम दिसंबर दो जार बी से पाल्ट फस्ट यानि कि यह मारा फस्ट वीडियो है जो कि जिसका एक्जाम चाहिए दिसंबर 2020 को होने जा रहा है और इस वीडिवम सत्तर क्विस्टेंज को रिपेट किरेंगे विद आनसवर के साथ तो दोस्त क्या पूछ रहा है और इसका सही answer क्या होना चाहिए क्योंकि दोस्तों computer system में होता है क्या है जो names होते हैं computer के parts के name वो लग बग मिलते जूलते होते हैं तो इसलिए हर student जल्द वाजी में इसका गलत answer कर देता है वो जबकि question को ध्यान से पढ़ता ही नहीं है तो दोस्तों शुरू करते हैं question wise तो पहला question जो है वो यह यह वरगी करण के अदार पर computer को कितने बागों में बंटा गया है तो इसका जो सही answer है वो तीन है second question है वि data बंडारन शमता परदर्शन और processing के मामले में सबसे सकती साली computer कौन से है तो सही answer है शुपर computer question number 3 पहला super computer कब बनाया गया था और उसका नाम क्या था तो उसका सही answer जो कब बनाया गया था उनीसो चाहांट में बनाया गया था और उसका जो नाम था वो cd 6600 था यानकि 6600 का तो इसमें क्या लगबग जो नाम होते वो मिलते जूलते हो सकते हैं या पर आप देख सकते हो भी 1966 और cdc 6400 भी है तो हमें द्यान रखना है इसका जो कब बनाया गया था वो तो 1966 में और उसका जो नाम था वो cd 6400 है क्योंकि प्रिंटर एक आउटपूट डिवाइस है तो अगर इस क्यूस्चन को इस तरीके से पूछा जाए भी निमन में से आउटपूट डिवाइस कौन सा है तो भी इसका आउटपूट डिवाइस नहीं है क्यूस्चन नमर फाइब निमन में से कौन सा ओप्टिकल डिस्क है हाडिक्स, डिवडी रेम, रेम या प्रोसेसर तो सही आंस्वर इसका cdr, dvd तो दोनों में से एक cdr भी हो सकता है क्यूस्चन नमर फाइब निमन में से कौन सा ओप्लिकेशन सौप्टवेर नहीं है तो सही आंस्वर विंडोस 7 क्योंकि ये ओप्लिकेशन सौप्टवेर नहीं है ये सिस्टम सौप्टवेर है अगर इस question को इस तरीके से पूछा जाए भी नीमन में से कौन सा system software है तो भी इसका answer जो Windows सेमर रहेगा क्योंकि MS Excel, Tele, Photoshop यह अधर जितने भी होते हैं जो हम जुरूरत के अमसार इस्तेमाल करते हैं वो सारे application software होते हैं Computer का जनक किसे कहते हैं? Charles Beves Question No.8 raw fact जिसे letter word दमने को का जाता है data कौन से memory प्राकरतिर गुप से ऐस तिर होती है? RAM तो दोस्तों अगर आपको यह PDF फाइल भी चाहिए 70 questions के साथ तो आपको मैं इस वीडियो को end में बताऊंगा भी आपको यह PDF फाइल वो किस तरीके से मिल सकती है Question No.10 DPI की full form क्या है? तो dot per inch तो इसको इस तरीके से भी पुछा जाग सकता है DPI की पूरा नाम क्या है? तो भी यह dot per inch रहेगा Question No.11 Processor एक electronic device है वो कौन सी दातू से बना होता है? Silicon के दातू से DVD का पूरा नाम क्या है? तो सही नाम है इसका सही answer Digital Versatile Disc Question No.12 Wi-Fi का पूरा नाम क्या है? तो सही answer है Wireless Fidelity Question No.13 निमन में से कौन सी toggle keys है? निमन में से कौन सी toggle keys है? तो सही answer Capsule Keys तो दोस्तो toggle keys है वो तीन परकार की होती है Capsule Keys Num Log Keys और सक्रोल लोग keys अगर Caps लोग की जिए नम लोग की पुछा जाए तो नम लोग भी toggle की जाए अगर सक्रोल लोग की जाजए तो भी toggle की जाए Question No.14 परदान मंत्री जंदन योजना बार सरकार दोवारा कब शुरू की गी थी? तो अगस्त 2014 में Question No.15 P.O.S. का पूरा नाम क्या है? तो सही आंस्वर Point of Sale Question No.16 Social Networking Site है तो Facebook भी Social Networking Site है Twitter भी है Instagram भी है तो सही आंस्वर होजएगा ओप्रोक्त सभी OMR का पूरा नाम क्या है? Optical Mark Riden OMR का? Full Forum Question No.18 राज E-World को का जाता है Digital Dastaviz परबंदन Question No.19 MS Word में कौन सी कुन्जी से करसर के बाएं और अक्सर मिटाई जा सकते है तो सही आंस्वर हैगा Backspace तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? भी बाएं और का मतलब क्या होता है? अब जिसा आप देख सकते हो भी हमारा करसर है जो बाएं और और के बीच में चल रहे है अगर हमें इस बाएं सबद को अगर हटाना हो तो हम जो बेक स्पेस की जोती है इंटर के उपर वो हम प्रेस करेंगे तो ये बाएं के करसर से कुंजी ये है जो हटते जाएंगे और इसी का अपोजिट जो क्विश्चन है अभी MS Word में कौन सी कुंजी से करसर से दाएं और की अक्सर को मिटाए जा सकते है तो जोस्तों आप देख सकते हैं क्विश्चन बिल्कुल मिलते जूलते से हैं जो फरक आरा है वो केवल बाएं और दाएं का है जो क्विश्चन उनिस नमबर था MS Word में कौन सी कुंजी से करसर के बाएं और की अक्सर को मिटाए जा सकते है तो बाएं और से अगर मिटाणा हो तो बेक स्पेस कुंजी से और MS Word में कौन सी कुंजी से करसर के दाएं और की अक्सर को मिटाए जा सकते हैं तो वो होता है डिलीट कीज कुंजी से क्विश्चन नमबर था HDMI का पूरा नाम के है तो सई आन्सवर High Definition Multimedia Interface क्विश्चन नमबर 22 निमन में से कौन सा सर्च इंजन है तो Google Chrome तो आप यहाँ पे देखते हों यहाँ पे Google.com भी लिखा हो है तो Google.com एक साइट है IRTC वो भी एक साइट है www.rksl.com यह भी एक है वेब साइट है तो Google Chrome होता है वो सर्च इंजन है Internet Explore क्या है तो Web Browser है क्योंकि जैसे कि Google Chrome होता है वेसी तरीके से Internet Explore भी होता है Mozilla Firefox भी हो सकता है इसके जिए यह भी आसकता है Mozilla Firefox क्या है तो वो भी एक तरीके का Web Browser है Google Chrome क्या है यह पुचा जा सकता है तो उसका भी वे ब्राउजरी रहेगा Question number choice Portant और Landscape क्या है तो इसे हम बोलेंगे Slide Orientation तो इसका मतलब क्या होता Portant और Landscape का मतलब जब हम कोई भी Page हम Printout निकालते हैं तो Printout के दो Format होते हैं जैसा कि हम देख सकते हैं एक तो होता है इस तरीके से बिल्कुल और एक इस तरीके से Long में होता है दो एक में तो अक्सर इस टाइप से लिखे होते हैं तो ये तो रहेगा Portant में और इस तरीके को अगर आपकी Line लंबी है तो हम इस तरीके से पढ़ते हैं इन्हीं एक्सरों को पेज को गुमा के जिसे का हम बोल सकते हैं तो यह जो ओप्शन होता है इस तरीके से पढ़ने वड़ा उससे हम बोलते हैं लेंड्सकेप और यह जो इस टाइब का जो ओप्शन होता है इससे हम बोलते हैं पॉर्टेंट तो question number 25 निमन में से कौन सा software आपके computer की जासू से करता है तो सही answer इसका spyware question number 26 निमन में से कौन सा micro blogging का उधारण है तो twitter micro blogging मलब छोटे blog लिखने के लिए twitter का use किया जाता है question number 27 निमन में से कौन सा e-gourness application का परकार नहीं है तो c to c यानि कि customer to customer में किसी भी type की government या e-gourness से application से समन्द नहीं रखता बी to b मतलब business to business b to c का मतलब business to customer c to c का मतलब customer to customer और b to g का मतलब business to government g to c e-gourness का उधारण है तो इसका सही answer lays of residential land question number 29 निमन में से कौन सा विकलब राजस्तान के एक e-gourness पहल का उधारण नहीं है तो इसी type के जो question होते हैं वो सबसे ज़्यादा confuse करते हैं उधारण है या नहीं है इसी type के जो question होते हैं वो सबसे ज़्यादा confuse करते हैं तो इसका सही answer है राज welfare question number 30 निमन में से कौन से दो CPU की मुख्य कॉंपोनेट होते हैं तो आप देख सकते हो सभी के अंदर बिलकुल मिलते जूलते नाम हैं लेकिन इसका जो आंस्वर अब हो रहेगा control units and ALU यान की earth logic unit question number 31 निमन में से किस के माध्यम से संपूरन computer system में संचार होता है तो सही answer mother board जो कि एक अंदर मारे supply जो kit जो लगी होती है mother board उसके माध्यम से computer system में संचार होता है एक byte आठ बिट के बराबर होता है जबकि एक nibble के बराबर होता है यान कि कितने बिट के बराबर होता है एक nibble जो कि चार बिट के होता है जो अगर हम इसकी बात करें size की तो सबसे जो छोटी काई होती है वो nibble यह है question number 33 इस computer में वरणमाला, संख्यात्मक, विराम, चिनने को electronic data में परदर्शित करने के लिए सबसे अधिक किस code का उप्योग किया जाता है तो जो सई answer वो SL question number 34 data को store करने के लिए मुख्यत है कौन से format का उप्योग किया जाता है तो वो होता है binary code का question number 35 world wide web क्या होता है तो यह सई answer अनेक पेज़ों का world wide web यानि की www आपने देखा है वेबसाइट जो लगाते है तो उसके पहले www जो लिखा होता है तो यह www.ki full form यह होती है world wide web question number 36 .com .in .gov.org को किस नाम से जाना जाता है तो सई answer इसका sub domain name के नाम से यानि की .com एक commercial website को present करता है .gov एक government की website को present करता है .org एक organization को करता है .edu जो होता है वो एक education related जो website होती है उसके लिए use किया जाता है तो इन सब को हम domain sub domain name बोलते है question number 37 TCP और IP का उपयोग किया जाता है किस के लिए किया जाता है फाइल को transfer करने के लिए email करने के लिए या remote को login करने के लिए तो इसके लिए IP address का use किया जाता है question number 38 किस search engine का विकास Microsoft ने किया है तो बिंग का जो search engine है उसका जो विकास है वो Microsoft company दोबरा किया गया था 39 किस protocol का उपयोग करके email बेजने और प्राप्ट करने के लिए किया जाता है तो सही answer POP3 या SMTP question number 40 email के साथ बारी फाइले वीडियो फोटो इमेज बेजने के लिए कौन से option का उपयोग करते है तो सही answer attachment का question number 41 निमन में से कौन सा operating system graphical user interface का एक उदार नहीं है तो सही answer इसका window 8.1 question number 42 निमन में से कौन सा operating system नहीं है तो सही answer और केल ये एक application software है question number 43 इन में से कौन सा एक email client है तो Gmail एक है email के client के रूप में होता है modem नहीं होता router भी नहीं होता और domain भी नहीं होता URL की full form क्या है तो इस तरीके से बुचा भी URL का पूरा नाम क्या है तो सही answer uniform resource locator question number 45 एक petabyte यानि की PB में कितने byte होते है तो सही answer एक हजार choice TB यानि की TB की full form terabyte MB की full form Megabyte GB की full form Gigabyte KB की full form Kilobyte question number 46 कौन से chart में data points line में जुड़े होते हैं जिसी यह देखना असान हो जाता है कि क्या value बढ़ रही है या कम हो रही है MS Excel 2010 में तो इसका सही option होता है देखने के लिए line chart का उपियोग हो किया जाता है जो हम देख सकते हैं कई बार हम graph के तुरू देखते हैं graph कम हो रहा है या ज्यादा उतर इसी तरीके से line ओ को देखने के लिए question number 47 वरतमान में Windows 10 में पर्स्ट भूमी में चल रहे का रहे करम के लिए कौन से बाद के परतीक है तो सही answer इसका system tray question number 48 एक document में एक bookmark लगाने के बाद आप books mark को दूसरी जगें से text में किस option से create कर सकते हैं तो सही answer एक इसका cross reference question number 49 आप MS Word 2010 में potent और landscape layout के बीच के पर्स्ट का उप्योग करके switch कर सकते हैं तो सही answer एक है इसका orientation shortcut करिए question number 50 IP address का वेद उधारना यान की इसका जो सही format होता है IP address का वो क्या होता है तो जो सही format होता है वो इस तरीके होता है तो इसमें सबसे बड़ा confusion यह रहेगा आप देख सकते हो जो इसका answer A है और जो D है वो देखने में बिल्कुल आपको same लग रहे होंगे लेकिन दोनों में जो difference है वो यही है आप देखो इसमें 192 dot लगा है 105 के बाद dot लगा है 130 के बाद dot लगा है और यहाँ पर dot की बजाई यह minus का निसान सा लगा हो है तो यह minus का जो निसान लगा हो वो गलत होता है जहाँ पर dot लगा होगा वो IP address का सही format होता है यानि कि इसका सही उधारन है question number 51 powerpoint में presentation का एक संग्रह होता है जिसे हम क्या बोलते है slides question number 52 MS Word 2010 में format पेंटर की shortcut की क्या है तो इसमें भी ध्यान रखने वाली बात है जो इसकी जो shortcut की हो control plus shift plus c question number 53 किस परकार का software आम तोर पर अपने आंतरिक संसादनों के प्रवंद के लिए computer का समर्थन करता है तो सही answer इसका system software question number 54 निमन में से कौन सा function MS Excel 2010 में part string की लंबाई लोटाता है तो इसका जो सही फॉर्मेट होता है वो सही फॉर्मूला L.E.N. का होता है question number 55 निमन में से किस अवसर पर राष्ट्रिय मद्दाता सेवा पोर्टल की शुरुआत की गई है तो सही answer राष्ट्रिय मद्दाता दिवस question number 56 एक online electronic अस्ताक्सर सेवा है तो राज E.Sign अगर इस question को इस तरीके से पुछा जाए भी एक online electronic अस्ताक्सर सेवा नहीं है तो क्या जाएगा इसकी जगा फिर राज E.Sign है जो हट जाएगा और इसका जो electronic अस्ताक्सर सेवा वो राज E.Sign रहेगा question number 57 नागरीक online मद्दाम से रोजगार के लिए कैसे पंजी करन कर सकते हैं E.Mitter के दवारा या रोजगार विवाग की website पर जाके तो जो सही answer है वो E.Mitter से भी कर सकते हैं और रोजगार विवाग की website पर जाके भी से हम रोजगार के लिए पंजी करन कर सकते हैं question number 58 एक open source mobile operating system है तो सभी को पता होता ये android को की mobile में जो operating system होता वो android best होता है question number 59 MS Word किसी सबत को सभी परसनों पर दोराने के लिए परयोग में लिये जाता है तो इसे हम बोलते है header footer यानि कि हम एक बार header और footer लगा देते हैं चैप header लगाओ चैप footer लगाओ जैसे मैंने इस आप देख सकते हो इस page पे लगा रखा है RSAT exam December 2020 तो आपको यह हर page पर नजर आएगा तो यह इसे हम बोलते है header अगर यह option अगर आपको यहाँ पर बिल्कुल page के end में मिलता तो इसे हम बोलते है footer यानि कि हम एक बार लिखते हैं तो आपको यह हर page पर automatically दिखेगा आपको बारी-बारी से यह type करने की जरूरत नहीं होती question number 60 Excel workbook निमन में से किन सियोंजन से बनती है तो सही answer worksheet and chart से question number 61 we look up function निमन में से क्या कारा करता है या आपसे यह question भी पुचा जाकता है we look up जो formula है वो निमन में से क्या कारा करता है तो जो सही answer है विसमंदित record का पता लगाने के लिए question number 62 power point के प्रस्तुती करण में duplicate slide लेने की shortcut की क्या है तो सही answer control plus D यानि की duplicate बढ़ाने के लिए computer में आंक्डे संग्रीत करने से संदरम में निमन में से कौन से सबसे बड़ी इकाई है तो गिगाबाइट यान की GB question number 64 एक application program जो आपको personal letter firm letter gross facts या website manual जैसे विविन परकार के liquid document त्यार करने में मदद करता है तो सही answer इसका word processor यान की जो typing से समद्दी जो भी working जो होती है वो word processor में होती है स्पेडर सीट यह एक्सल से related रखता है web browser internet के दियो गया और window एक तरीके का system software आ गया तो सही answer इसका बनेगा word processor question number 65 Microsoft Excel 2010 का extension name क्या है तो Microsoft Excel के लिए dot xlsx आप देख सकते हैं आपर इसका जो extension name है MS Excel का और जो dot docx है यह Microsoft Word 2010 का extension name है और dot pptx है यह Microsoft PowerPoint 2010 का extension name है तो जो question पुछा जरब हो आ रहे है कि Microsoft Excel 2010 का तो Excel के लिए रहेगा dot xlsx question number 66 निमन लिखित में से कौन सा formula सही रूप से परविश्ट है तो इसका जो सही formula है वो बराबर sum a1 से लेके a10 तक क्योंकि जो formula जो होता है वो बराबर sum के साथ ही चलता है तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो c और d में क्या difference है यह भी बराबर sum से सूरू हो रहे हैं लेकिन यहाँ पर जो यह semicolon के निसान है यह double लगाए हुए हैं जबकि जो सही format होता है वो एक बार ही लगता है तो इसका जो सही format है वो बराबर sum a1 से लेके a10 के टोटल के लिए formula होता है ms excel 2010 में question number 67 memory का वैब आग जो परती सेकंड कई बार refresh होता है जो diamond rate question number 68 page orientation option किस tape में उपलब्ध है तो यह page layout के tape में होता है ms word 2010 के software में question number 69 एक सुत्र बनाने के लिए आप किसका उप्योग कर सकते हैं या इस question को इससे पुछा जा सकता है ms excel 2010 में एक सुत्र बनाने के लिए आप किसका उप्योग कर सकते हैं तो इसका सही answer है cell value और cell संद्रबो में question number 70 Microsoft Excel 2010 में Chinese cell से एक चार्ट बनाने के लिए क्या keyboard shortcut button दबाया जा सकता है यानि कि एक चार्ट बनाने के लिए keyboard से कौन सी shortcut key का आप उप्योग करोगे जिसे कि आपका चार्ट बन जाए तो उसका सही answer है D यानि कि F 11 तो दोस्तों ये थे 70 most important question और हम इस exam तक जो कि 6 December तक होएगा उस तक आपको जो RSCAT books में जो 15 lesson है उसके lesson wise भी आपको question त्यार करके इस channel पर upload करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो कैसे लगी आप हमें comment के जूरूर बताना और ज्यादा से ज्यादा आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के गुरूप में share वीडियो रो करना और अभी तक आपने इस channel को सब्सक्राइब नहीं किये तो वो भी जरूर कर लेना तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में के नए topic के साथ